कॉंग्रिस पार्टी की अस्थापना दिवस है जा रहा है ऐसे में कॉंग्रिस चुप नहीं रह सकती हमारे प्यारे देश्वासियों और कांग्रिस के जंबाज साथियों आज हम सब 134 साल पुरानी अपनी कांग्रिस का स्टापना दिवास पूरे देश में बड़े व्यापक रूफ से मना रहे हैं कांग्रिस केवल एक राजनीतिक पार्टी का ही नाम नहीं है बलकि एक अंदोलन का नाम है कांग्रिस की स्टापना किन परिस्थितियों में हुई या मुझे बताने की जरूरत नहीं है अजादी के अंदोलन ने कांग्रिस और उसके तमाम निताओं ने बढ़ चड़कर हिस्सा लिया संगहर्श किया जेलों में कतूर यतनाय जेली और बहुत से धेशबक्तों ने अपने परानों तक का बालिदान किया तब जाकर कहीं हमें अजादी मिली अजादी के बाद हमें जो भारत मिला उसकी कलपना करना कतिम है लेकिन हमारे महाम निताओं ने बड़ी सूजबूज और दृर निश्चे के साथ भारत के नवनिर्मान की एक मजबूत बुनियाद रखी जिस पर चल कर हमने एक सशक्त भारत करी किया एक ऐसा भारत जिसमें सभी देशवासियों के अधिकारों और हितों का ध्यान रखा गिया जिन लोगों ने अजादी के अंदोलन में भगिदारी नहीं की वे इसकी किमत कभी नहीं समझ सकते आज भारत की उस मजबूत बुनियाद को कमजोर करने का हर संभाव प्रयास किया जा रहा है इतिहास को जुटलाया जा रहा है हमारी विरासत गंगा जामुनी संस्कृति को मिताने की नापाक कोशिश हो रही है डेश का आमनागरिक असुरक्षित और भैभीट महसूस कर रहा है लोगतंत्र और संभिदान को दर किनार कर ताना शही चलाई जा रही है ऐसे वक्त में कंग्रेस चुप नहीं रह सकती डेश की विरासत को किसी को भी नश्ट करने की इजाज़त नहीं देगी आम जन्न मानस के लिए लोगतंत्र की रक्षा के लिए देश विरोदी समाज विरोदी साजिसों के किलाब हर संगर्ष करेगी हर कुर्बानी देगी आज के इस एठिहासिक आफसर पर एक एक कंगरेस जन को यहीं संकल्प लेना है और कंगरेस संगतान को मजबूट बनाना है इही शब्दों के साथ आप सभी को कंगरेस ठापना दिवास पर और आने वाले नववर्ष की हारदिक बदाई और शुपकाम में जै हिंद